Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, आप लोगों के लिए, आप लोगों के डिमांड पे मैंने निफ्टी 50 से बेस्ट से बेस्ट स्टॉक निकाला है, Reliance industries लिमिटेड। अब देखिए, मेरे यूट्यूब चैनल पे तो मैं पहली बार बात कर रहा हूँ वीडियो के ऊपर, इसीलिए थोड़ा डिटेल में बताऊंगा कि Reliance industries लिमिटेड पे कौन से लेवल पे एंड कैसे ट्रेड करें। देखिए, क्योंकि इसका लेवल तो बहुत ज़्यादा है, अगर हम लोग इसके अंदर 100 क्वान्टिटी भी ले लेंगे तो अपना कैपिटल लाख रुपए से ज़्यादा भी इसके अंदर अटक जाएगा। अब देखिए, 100 क्वांटिटी लेंगे तो ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा, 50 लेंगे तो कम होगा, ऐसा ज़्यादातर सोचते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप इसके अंदर 10 क्वांटिटी भी ले रहे हैं, आपको इसके अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट कैसा हो अपने कैपिटल के हिसाब से, यानी वो 20,000 का, 30,000 का, 1 लाख का कैपिटल भी ज़्यादातर लोग लेके चलते हैं, उसके अंदर कैसे स्ट्रैटेजी बनाए आज के वीडियो में आपको चार्ट एनालिसिस करते हुए बताऊंगा। और एक बात बताना चाहता हूँ, इतने बड़े लेवल पे दोस्तों intraday करने से अच्छा है शॉर्ट टर्म और इसके अंदर मंथली targets पे ट्रेड करें। इसके अंदर प्रॉफिट तो कैसी भी होनी है अगर स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करेंगे, पर एक बार ही इसके अंदर बाइंग करके रख लेंगे फिर से वो, वो लेवल पे स्टॉक जाने के लिए बहुत टाइम लग जाएगा। उससे पहले ही नीचे स्ट्रैटेजी करेंगे, ओवरऑल लेवल के ऊपर स्टॉक ऊपर जाते हुए दिखा, हम लोग तो प्रॉफिट में ही एग्जिट होंगे दोस्तों। वैसे ही स्ट्रैटेजी आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आगे चल के। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को हिट करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, जो स्टॉक एक दिन के अंदर 70 टू 80 रुपीज़ का प्राइस एक्शन होता था, पिछले एक या दो हफ्ते से भी आप देख सकते हैं इसके अंदर एक बार या दो बार इसके अंदर हमें 50 टू 70 या 80 रुपीज़ का प्राइस एक्शन देखने को मिला। उसके बाद देखिए स्टॉक में हमें 2121 से लेकर 2080 40 रुपये का प्राइस एक्शन, उसके हिसाब से भी ये बीच लेवल पे आके रुका है, यानी हमें आज ये प्रॉफिट दे चुका है दोस्तों, हमें 37 रुपीज़ के नज़दीक हमें प्रॉफिट दे चुका है। उसके हिसाब से भी देखिए स्टॉक कौन से लेवल पे ट्रेड कर रहा है, आप देख सकते हैं 2107.10, यानी ये लेवल पे स्टॉक लेना सही होगा आपके हिसाब से। आप सोच के देखिए, मेरे हिसाब से तो दोस्तों ऐसे स्टॉक में लेके रखना है। शॉर्ट टर्म targets के अंदर एवरेज हुए तो रिवर्सल हुए तो इसके अंदर हम लोग एवरेज करेंगे, उसके बाद स्टॉक आगे जाकर आगे जाता हुआ दिखा वीकली और मंथली के अंदर हम लोग एग्जिट हो जाएंगे। पर ऐसे स्टॉक के अंदर intraday करना तो मेरे लिए तो थोड़ा रिस्की है, मेरे क्योंकि आप लोगों को बताने के लिए थोड़ा रिस्की है, क्योंकि इसके अंदर वो लेवल नहीं बनेंगे। अगर इसके अंदर रिस्क फैक्टर बन रहा है तो देखिए नुकसान में एग्जिट होना पड़ेगा।
आप लोगों को भी पर्सनली मेरे को भी एग्जिट होना पड़ेगा। इसीलिए हम लोग इसके अंदर मंथली और वीकली targets पे ट्रेड करेंगे और इसके अंदर कैसे लेवल्स बनाए, कैसे स्ट्रैटेजीज बनाए, वो भी आपको आगे चल के चार्ट एनालिसिस में बता दूंगा। और एक बात है दोस्तों, intraday के लिए मैं targets भी लेके आया हूँ, वो भी वीडियो के आखिरी में आप सभी को दे दूंगा दोस्तों। अब देखिए इसके अंदर जो भी इसका प्राइस एक्शन है वो मेरे हिसाब से तो बहुत कम है और आगे चल के इसके अंदर प्राइस एक्शन बहुत बढ़िया बनने वाली है। शॉर्ट टर्म लेवल्स पे किधर एग्जिट करें वो भी आज के वीडियो में बता दूंगा आगे चल के वीडियो में। दोस्तों चार्ट एनालिसिस में जाने से पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ, ये मेरा telegram channel है। आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा telegram channel for intraday live tips and stock market update के लिए। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादातर सभी को मेल में एक वर्ड भी मिस्टेक हो गया तो मुझे मेल नहीं आएगा, इसीलिए आप सभी को प्रॉब्लम हो रहा था, इसीलिए मैंने Instagram सोशल मीडिया का सपोर्ट लिया है आप लोगों से डायरेक्ट बात करने के लिए। देखिए आपको चैटिंग में भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे आप रिकॉर्ड करके आपके प्रॉब्लम समझा सकते हैं, मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बताऊंगा कि स्टॉक के अंदर क्या करना है, क्या एग्जिट करना है, होल्ड करना है, क्या करना है स्टॉक को आपको बताऊंगा। और लाइव मार्केट के अंदर आप मेरे से कभी भी बात कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई देने की। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों आपको Instagram का पेज का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों बेफिक्र रहिए, कौन सा बोले वो लिंक हमारे पास कम दाम में डिस्क्रिप्शन में मिलता ही रहता है आप सभी को। चलिए मजाक बहुत हो गया है, आपको मजाक अच्छा नहीं दिखा है तो मुझे माफ़ कर दीजिए दोस्तों। और एक बात बताना चाहता हूँ आप लोगों को, स्टॉक कभी भी अपने को हिंट देता है कि इसे बाई करे या इसे सेल करके चले। वो कैसे दोस्तों, अब देखिए गैप अप में ओपन हुआ है, ये उसी दिन क्लोज करा, वरना ये दूसरे या तीसरे दिन भी क्लोज करता था। अब देखिए ये जो गैप डाउन में ओपनिंग की है उसे उस दिन क्लोज नहीं किया है, उसके तीसरे दिन इसे अप ट्रेंड जाता हुआ क्लोज कर दिया है। अब इधर हमें हिंट नहीं दे रहा है। कल के दिन ये गैप अप में ओपन हुआ, गैप डाउन में भी ओपन हुआ, हमें समझ जाना चाहिए कि वो लेवल पे स्टॉक रिटर्न जाएगा। ये इजी स्ट्रैटेजी है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए जो भी इसके अंदर आरएसआई लेवल ऊपर पे दिख रहे हैं, अगर ये बॉटम लेवल पे टच कर रहा है तो देखिए 2050 तक लेवल जा सकता है और 2060 के लेवल को टच करके भी रिवर्सल मार सकता है। तो हम क्या करेंगे, पहले एंट्री मिला तो इधर ही एंट्री ले लीजिएंगे, वरना एंट्री मिल रहा है डायरेक्ट एक बार ही डाउन ट्रेंड में, वरना हम लोग इधर भी एंट्री ले लेंगे। हमारा एग्जिट किधर होगा दोस्तों, इस स्टॉक के अंदर करेक्ट 200 लेवल पे, यानी 2200 लेवल पे हमारा एग्जिट होगा 140 प्रॉफिट के साथ। आप देख सकते हैं स्टॉक लगातार 2160 जा रहा है और 216 टू जा रहा है, रिवर्सल ले रहा है। अब इधर भी हमें टू वन फोर जीरो तक गया, रिवर्सल लिया, इधर टू वन सिक्स जीरो के नज़दीक जाके रिवर्सल लिया। अब इसके अंदर जो भी अपमूव देखने को मिलेगा वो रिवर्सल के बाद ही देखने को मिलेगा दोस्तों। अगर रिवर्सल से पहले भी देखने को मिल रहा है तो वो लोग बहुत लकी हैं जो लोग रिलायंस को खरीद के रखे हैं पहले से, क्योंकि देखिए दो सौ दो, अ, दो हज़ार दो सौ लेवल के बाद स्टॉक के अंदर रिवर्सल होनी पक्की है दोस्तों। क्योंकि देखिए लगातार एक स्टॉक हमें 200 से 100 रुपये का प्रॉफिट दे रहा है, क्या हर बार यह 200 से 100 रुपये का प्रॉफिट देगा? ऐसे देगा तो आज के दिन Reliance industries, अ, बीस हज़ार का स्टॉक रहता था और एक साल के बाद चालीस हज़ार का स्टॉक, फिर एक साल के बाद पचास हज़ार का स्टॉक होता था। देखिए दोस्तों, कोई सा भी स्टॉक आगे बढ़ रहा है तो उसे पीछे जाना ही है और पीछे जा रहा है तो उसे आगे ही बढ़ना ही है, पर उसके अंदर ही हम लोग स्ट्रैटेजी मेंटेन करके स्टॉक के अंदर एग्जिट होते हैं दोस्तों। वैसी ही स्ट्रैटेजी शॉर्ट टर्म के लिए मैं आपको अभी ही बताने वाला हूँ, आप वही स्ट्रैटेजी पे मेंटेन करके चलिए। अगर आप अभी आप बुक पेन लेके बैठे हो तो दोस्तों आप इसके अंदर एंट्री कर लीजिए। अगर आप नहीं लिए हैं तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, अभी जाके बुक पेन ला लीजिए और बैठिए, फिर से स्ट्रैटेजी को लिख लीजिए अपने किताब में। अब देखिए हम लोगों ने 2050 पे एंट्री लिया है, दो ह-, दो हज़ार दो सौ हमारा एग्जिट है 150 प्रॉफिट के साथ। ठीक है दोस्तों, अब ये स्टॉक रिवर्सल लिया तो आपको इसको एवरेज करना होगा 1900 लेवल पे। अब यहाँ से भी ये ब्रेक कर चुका है तो आपको 1700 लेवल लेना पड़ेगा। बस ये दो लेवल पे ही हमें एवरेज करनी होगी। बिलो से बिलो एवरेज दोस्तों आपका 190 के नीचे बनेगा, यानी 1900 लेवल के नीचे बनेगा। कल के दिन 1900 से हम लोगों को 2000 भी जाता हुआ दिखा स्टॉक। हम लोग इसके अंदर डबल से ट्रिपल प्रॉफिट कमाएंगे। हम लोग को इसके अंदर पूरा का पूरा सौ रुपये का प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा, यानी यहाँ से यहाँ के लेवल को सौ रुपये देखने को मिलेंगे। अब देखिए सौ रुपये देखने को मिल रहे हैं तो ये अपॉर्चुनिटी कौन मिस करेगा। अगर ये रिवर्सल हुआ तो ये दोस्तों, रिवर्सल नहीं हुआ है तो अगर नीचे से नीचे लेवल पे भी आप एग्जिट करना चाहते हैं तो 2150 यानी 2150 पे एग्जिट करिए शॉर्ट टर्म टारगेट के अंदर। प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म यानी जो भी एवरेज नहीं करना चाह रहे हैं, डायरेक्ट लेवल पे एग्जिट करना चाह रहे हैं तो दोस्तों 2200 पे आप Reliance industries पे एग्जिट कर सकते हैं। दोस्तों ये मैं टारगेट्स निकाला हूँ, सोच समझ के निकाला हूँ। पिछले एक महीने से मैं इसे फॉलो कर रहा हूँ, स्टॉक को इसके प्राइस एक्शन के फॉलो कर रहा हूँ। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, हमें प्रॉफिट हो नुकसान नहीं हो, इसीलिए मैं इजी एंड सिंपल टारगेट्स निकाला हूँ, आप लोग भी इस पर ट्रेड कर सके। तो देखिए कल के दिन प्री मार्केट में मेरे एक्सपेक्टेड जो बाइंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस है आपको दिख रहा है, तो इधर ही आप एंट्री ले लेके स्टॉप लॉस एंड टारगेट्स लगा लीजिए। लगाने के बाद देखिए स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आपको समझ में आ जाएगा। कल प्री मार्केट में मेरे लेवल्स आपको देखने को नहीं मिले तो आफ्टर नाइन थर्टी टेन के बीच में कभी भी लेवल्स देखने को मिल रहे हैं, आप बेफिक्र से ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों। कल के दिन मार्केट में ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, या मैं टारगेट निकाला हूं दोस्तों नाइन्थ सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वेडनेसडे यानी कल के लिए।